आपने महिलाओं को रोड बेला दिया है, हम बेटियों को रोड पर खड़ा कर दिया है, क्योंकि अस्पताल में तो हम जाएंगे, तो हमारे माथे का सिंदूर पुछवा देते हैं आप, हमारे पती मर जाए, हमारे बच्चे मर जाए, कल हम मर जाए, अस्पताल की विवस्ता ख तो आज जनदिकार पाटी का भीर देख ले और उनको अब दर्ब प्यादा कर ले कि जाब का बच्चा बच्चा चच्चा जाग चुका है चच्चा को भगाने के लिए युवाओं को बेरुजगार कर दिया पिट्रॉल डीजल के रेट पढ़ा दिये महिलाओं के साथ रेप किया क्या कर लिया अपने ऐसा बिहार के लिए कि आप उस गद्धी पर रहने के लायक है आज तो हम लोग आरेस्टिंग दे रहा हैं अगला बार नितीश कुमार के हम लोग आरेस्ट करेंगे जहां पे सुवर घूमते हैं वहां पे आपने पपू यादव जी को रख दिया पपू यादव की है और पपू यादव पूरे बिहार की लड़ाई लड़ रहा है आज कहीं न कहीं पूरा देश पूरा बिहार त्रस्ट हो चुका है और वो सेवक जिसने पूरे बिहार के लिए अकेला वो युदवन मैन आर्मी की तरह खड़ा हुआ उसको भी आपने जेल के अंदर कर दिया जेल के अंदर हॉस्पिटल में कोई सुविधा नहीं जहां पे सुवर घूमते हैं वहां पे आपने पपू यादर जी को रख दिया आप समझ के क्या रहते हैं नितिश कुमार जी मैं पूछना चाहती हूँ आज पूरा बिहार मेरे पीछे खड़ा है वो पूछना चाहता है आप से कि आपने आम जन्ता के लिए क्या किया युवाओं को बेरुजगार कर दिया पिट्रॉल डीजल के रेट पढ़ा दिये महिलाओं के साथ रेप किया क्या कर लिया अपने ऐसा बिहार के लिए कि आप उस गड़ी पे रहने के लायक है और जो बेटा रहने के लायक था उसको अपने डर के मारे अंदर गुशा दिया क्योंकि आपको जन्तिकार पार्टी से डर हो गया है इस बात को समझने की जुरत है कि आज बिहार रोड पे उत्रा है आज ये बिहार के ही बेटे हैं आज बिहार के ही मही लाइविंग है इस चीज को समझे और आज आप नहीं समझे और क्योंकि आज पूरा बिहार जाग चुका है क्योंकि हर वर्ग हर व्यू आविंग आके खड़ा है तो समझना तो है मैंने आपको बताया पहले भी आज कहीं न कहीं पप्पू यादव जी की रिहाई नहीं हुई बेरुजगारी बढ़ती रही डीजल पिट्रॉल के रेट बढ़ते रहे और पपू यादव क्यों हर बेटा आरेस्ट हो आज हर बेटी आरेस्ट हो आज क्योंकि हमारे हक की बोल रही है कि आज सरकार अंदेखा कर रही है आज पूरा बिहार देख रहाई ये चीज़ कि सरकार अंदेखा कर रही है और यह जरूरत क्यों बड़ी आज आप अमरे ऊरे बच्चे मरजाएं कर हम जाए अस्पताल की विवस्था खराब है आज मंगल पांडे रिजाइन करें क्यों नहीं रेजिगनेशन लिया आपने नितिश कुमार जी चूडिया पहन ली है अपने हाथ में क्या हुआ है आपको भाजबा से डर गए हैं आप किसे डर गए हैं आपकी हुकुमत सिर्फ पप नितिश कुमार का आग खराब हो गया था उनको नजर नहीं आ रहा था इसलिए दिल्ली में आख्चेक करवा लिये हैं तो आज जनदिकार पाटी का भीर देख ले और उनको अब धर प्यादा कर ले कि जाब का बच्चा बच्चा आच्चा च्च्च्च्च्च्च्च्च् भगाने के लिए इसलिए नितिश कुमार अगर आपको सर्म होगा तो गरिवों की मसीहा को जल से जल रिहा करें आई अम्बूलेंच चोर को जल्दी से जल्दी जेल के अंदर बंद करें आज 46 दिन जेल में बंद करने से उन लोग लग रहा होगा कि जनदिकार पाटी खत्त लेकिन जनदिकार पाटी का देख लिजिए नितिश कुमारों का सीम अवास से घीश तकते हैं इसलिए आप लोग से मांग करते हैं रिक्वेस्ट से कि गरिवियों का मसीहा आम पबलिक आवाज को जल से जल रिहा करें यह रिक्वेस्ट है नहीं तो हम लोग अगला कदम सीम औ钱 होंकि में अगला तो हम लोग आरेस्टिंग दे रहे हैं अगला बाध नितिश कुमार के हम लोग अरेस्ट करेंगे inhale नितिश कुमार जनते versts जित्ते हैं अभ tow को से जितते हैं क्योंकि कोई भी लेकिन आज तो आज कल जो वक्तियार बुर्पर का मुन्ना जो है वो तो कमाल कर रहा है पिछले 16 साल से कब जमा हुआ है कोई जमा हुआ है सब को उखार फेकने के लिए जनदिकार पाटिया भागया है कोई कहता था बिकल्प नहीं है लेकिन आप बिकल्प हम लोग आ गए है और जनदिकार पाटि का एक ही काम है शिर्फ जनता को मदद करना अगर मदद करने हमारे जान मी चली जाती है तो वह कुर कर रहे हैं तो लेख सकते हैं तमाम अलग अलीज गेलों से करगश्टा जो है वो आए हुए हैं और आज just करो मरो जेल भरो आंडोलन जो है जो है द्वाख किया जा रहा है और आज जो है यह भी रफकडारी न है तो तकर छाहने में आब देखना यह होगा कि पुलीस इनको ग्रफसार करती है नहीं और आगे ये लोग जा कुछ करते हैं, बने नहीं मारकाज मेरा नाम वरून चाहा है, आप जंका जो हम देख रहेते, बहुत बहुत है नमाद